हेलो फ्रेंड्स, मैं अनिल कुमार एक बार फिर आप सभी लोगों का AKGyanshala में हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए आज बात करते हैं इजराइल हमास युद्ध या इजराइल फिलिस्तीन विवाद के केंद्र में प्राचीन Jerusalem शहर क्यों है। फ्रेंड्स, Jerusalem एक बार फिर तनाव का केंद्र बन गया है। पिछले कई हफ्तों से इस शहर में फ़िलिस्तीनी प्रदर्शनकारियों और इजराइल के सुरक्षा बलों के बीच टकराव जारी है। लेकिन इजरायलियों और फ़िलिस्तीनियों के बीच Jerusalem को लेकर विवाद भी काफ़ी पुराना है और वो ये है कि इजराइल और फ़िलिस्तीन दोनों Jerusalem को अपनी राजधानी होने का दावा करते हैं। बता दें कि Jerusalem एक महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल भी है, जहां हर साल दुनिया भर के लाखों लोग आते हैं। इस स्थान की खासियत यह है कि Jerusalem यहूदी धर्म, ईसाई धर्म और इस्लाम धर्म तीनों का ही पवित्र नगरी है। फ्रेंड्स, आइए सबसे पहले बात करते हैं पवित्र दीवार की। इतिहास गवाह है ये प्राचीन शहर यहूदी राज का केंद्र और राजधानी रहा है। यहीं पर यहूदियों का पवित्र सोलोमन मंदिर हुआ करता था, जिसे रोमनों ने नष्ट कर दिया था। इस पवित्र स्थल के भीतर ही the holy of the holies या यहूदियों का सबसे पवित्र स्थान था। यहूदियों का विश्वास है कि यही वो स्थान है जहाँ से विश्व का निर्माण हुआ और यहीं पर पैगंबर इब्राहिम ने अपने बेटे इसहाक की बलि देने की तैयारी की थी। कई यहूदियों का मानना है कि वास्तव में Dome of the rock की होली ऑफ the holies है। आज पश्चिमी दीवार वो सबसे नज़दीक स्थान है जहां से यहूदी होली ऑफ the holies की आराधना कर सकते हैं। फ्रेंड्स, दूसरा चर्च की कहानी। Jerusalem ही वो शहर है जहां ईसा मसीह की मौत हुई थी, यानी उन्हें सूली पर चढ़ाया गया था और यहीं से वो अवतरित भी हुए थे। ईसा मसीह का मकबरा the church of the holy sepulchre के भीतर है। दुनिया भर के करोड़ों ईसाइयों के लिए ये धार्मिक आस्था का मुख्य केंद्र है। हर साल लाखों लोग ईसा मसीह के मकबरे पर आकर प्रार्थना करते हैं। अब सुनिए मस्जिद की कहानी।
फ्रेंड्स, Jerusalem में ही प्राचीन अल Aqsa mosque भी है और इसी मस्जिद से इस्लाम धर्म की उत्पत्ति मानी जाती है। माना जाता है कि इसी इस्लाम स्थान से इस्लाम धर्म के पैगंबर मोहम्मद स्वर्ग के लिए प्रस्थान किए थे। इस मस्जिद का उल्लेख कुरान शरीफ में भी मौजूद है। इस पवित्र स्थल में हर दिन हज़ारों की संख्या में लोग आते हैं और प्रार्थना करते हैं। मस्जिद अल अक्सा इस्लाम का तीसरा सबसे पवित्र स्थल है। फ्रेंड्स, यहाँ से कुछ कदम दूर ही Dome of the rock का पवित्र स्थल है। यही पवित्र पत्थर भी है। मानता है कि पैगंबर मोहम्मद ने यहीं से जन्नत की यात्रा की थी। मुसलमान हर दिन हज़ारों की संख्या में इस पवित्र स्थल में आते हैं और प्रार्थना करते हैं। रमज़ान के महीने में जुमे के दिन यहाँ तादाद बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो फ्रेंड्स, इन सब चीज़ों के बीच में आखिर तनाव क्यों है, सवाल ये पैदा होता है। और Jerusalem इन दोनों देशों के लिए, मतलब इजराइल और फिलिस्तीन दोनों के ही लिए तनाव का केंद्र क्यों बना हुआ है? फिलिस्तीन और इजरायली विवाद के केंद्र में प्राचीन Jerusalem शहर ही है। यहाँ की स्थिति में बहुत मामूली बदलाव भी कई बार हिंसक तनाव और बड़े विवाद का रूप ले चुका है। यही वजह है कि Jerusalem में होने वाली हर घटना महत्वपूर्ण होती है। जैसा हमने पहले भी बताया है, इस प्राचीन शहर में यहूदी, ईसाई और मुस्लिम धर्म के सबसे पवित्र स्थल हैं और ये शहर सिर्फ धार्मिक रूप से ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि कूटनीतिक और राजनीतिक रूप से भी बेहद अहम है। अधिकतर इजरायली Jerusalem को अपनी अविभाजित राजधानी मानते हैं। इजराइल राष्ट्र की स्थापना 1948 में हुई थी। तब इजरायली संसद को शहर के पश्चिमी हिस्से में स्थापित किया गया था। 1967 के युद्ध में इजराइल ने पूर्वी Jerusalem पर भी कब्जा कर लिया था। प्राचीन शहर भी इजराइल के नियंत्रण में आ गया था। बाद में इजराइल ने इस इलाके पर कब्जा कर लिया, लेकिन इसे अंतर्राष्ट्रीय मान्यता नहीं मिली। Jerusalem पर इजराइल की पूर्ण संप्रभुता को कभी मान्यता नहीं मिली और इसे लेकर इजरायली नेता अपनी खींच जाहिर रखते हैं। जाहिर तौर पर फिलिस्तीनियों का नज़रिया इससे बिल्कुल अलग है। वो पूर्वी Jerusalem को अपनी राजधानी के रूप में मांगते हैं। इजराइल फिलिस्तीन विवाद में यही शांति स्थापित करने का अंतर्राष्ट्रीय फार्मूला भी है।
इसे ही दो राष्ट्र समाधान के रूप में भी जाना जाता है। इसके पीछे इजराइल के साथ साथ उन्नीस सौ सड़सठ से पहले की सीमाओं पर एक स्वतंत्र फिलिस्तीनी राष्ट्र के निर्माण का विचार है। संयुक्त राष्ट्र के प्रस्तावों में भी यही लिखा गया है। Jerusalem की एक तिहाई आबादी फिलिस्तीन मूल की है, जिनमें से कई के परिवार सदियों से यहाँ रहते आ रहे हैं। शहर के पूर्वी हिस्से में यहूदी बस्तियों का विस्तार भी विवाद का एक बहुत बड़ा कारण है। अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत ये निर्माण अवैध है और इजराइल इसे नकारता रहा है। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय दशकों से ये कहता रहा है कि Jerusalem की स्थिति में कोई भी बदलाव शांति प्रस्ताव से ही की जा सकती है और यही वजह है कि इजराइल में दूतावास रखने वाले ज़्यादातर देशों के दूतावास तेल अवीव में स्थित हैं। तो फ्रेंड्स, अब सार ये है कि Jerusalem पर इजराइल और फिलिस्तीन दोनों ही अपनी राजधानी होने का हक जमाते हैं और अभी तक इसका कोई अस्थायी समाधान न होने के कारण इजराइल और Jerusalem के बीच हर विवाद का केंद्र Jerusalem बन जाता है। फ्रेंड्स, आज बस यहीं तक, फिर जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। Bye bye.